हेलो स्टूडेंट, हम इंट्रोडक्शन ऑफ chemistry के बारे में बात करेंगे। मतलब chemistry का इंट्रोडक्शन क्या है, अर्थात chemistry की शुरुआत कहाँ से होती है। सबसे पहले हम बात करते हैं matter, अर्थात क्लासिफिकेशन ऑफ matter. Chemistry की जो स्टार्टिंग पॉइंट है वो है matter. तो हम बात करेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ matter. Matter क्या होता है matter, तो पहले हम matter की डेफिनेशन की बात करें तो matter वही है हमारे सराउंडिंग में चारों तरफ। Matter हम उन, उस चीज़ को बोलते हैं जिसका मास हो और वो स्पेस को ऑक्यूपाई करता हो। मतलब anything which has mass and occupy space, अर्थात कोई भी आपके सराउंडिंग में एनी एट, कोई भी सराउंडिंग में आपकी कोई भी चीज़ हो सकती है जिसका मास हो और वो स्पेस को कवर करती हो, उसे हम matter बोलते हैं। आगे बात आती है क्लासिफिकेशन ऑफ matter में। Matter का क्लासिफिकेशन हम दो टाइप से करते हैं, एक प्योर matter और एक आपका इम्प्योर matter. अर्थात matter दो हैं, एक प्योर matter है, एक इम्प्योर matter है। प्योर जो matter होता है उसको तो हम सबस्टेंस बोलते हैं और जो इम्प्योर matter होता है उसको हम मिक्सर बोलते हैं। तो याद रखें, प्योर matter को सबस्टेंस, इम्प्योर matter को हम क्या बोलते हैं, मिक्सर। तो डेफिनेशन क्या हो गई, प्योर। प्योर से मतलब आप समझते हो कि जो प्योर हो अर्थात उसमें किसी प्रकार का कोई कॉम्बिनेशन ना हो, तो only one substance present, no impurities. तो अर्थात सबस्टेंस उसको बोलते हैं जिसमें केवल एक ही टाइप का सबस्टेंस हो और उसमें किसी प्रकार की कोई इम्प्योरिटीज नहीं हो। और मिक्सर किसको बोलते हैं, मिक्सर का मतलब होता है मिक्स करना, तो इसका मतलब यहाँ पर more than one substance present होते हैं, अर्थात यहाँ पर जो होते हैं उसमें एक से ज़्यादा प्रकार के सबस्टेंस प्रेजेंट होंगे, उसे हम मिक्सर बोलते हैं। अब हम बात करते हैं प्योर matter अर्थात सबस्टेंस के बारे में। सबस्टेंस क्या है, सबस्टेंस एक खुद matter ही होता है। तो it is the pure form of matter, अर्थात matter की जो प्योर फॉर्म है उसको हम क्या बोलते हैं, सबस्टेंस के बारे में, उसको हम सबस्टेंस कहते हैं। आगे बात आती है कि आपके जो प्योर matter होते हैं, matter होता है उनका फिक्स कंपोजिशन होता है, अर्थात जो matter या जो सबस्टेंस बने होते हैं इनमें जो कंपोजिशन अर्थात जो भी हम कंपोनेंट मिलाते हैं उनका जो रेशो या उनकी जो क्वांटिटी होती है वो फिक्स होती है। जबकि मिक्सर के अंदर कंपोजिशन इज वेरिएबल, अर्थात इनके अंदर जो हम कंपोनेंट या जो भी सबस्टेंस हम मिलाते हैं उनका जो रेशो है वो फिक्स नहीं होता, वो चेंज होता रहता है। अर्थात हम ऐसे भी कर सकते हैं, टू और मोर Pure substance which may be present in it in any ratio, अर्थात वो किसी भी रेशो के अंदर प्रेजेंट हो सकते हैं, उनके रेशो में चेंज भी हो सकता है। अब बात आती है एग्जाम्पल, तो आपकी जो प्योर matter के एग्जाम्पल है उसमें एक तो कॉपर, कॉपर एक मेटल है, हाइड्रोजन एक नॉन मेटल है, सिल्वर मेटल है, ऑक्सीजन भी आपका नॉन मेटल है, गोल्ड मेटल है, वाटर, वाटर आपके एक मॉलिक्यूल का पार्ट है, ग्लूकोज भी एक मॉलिक्यूल का पार्ट है आपका, कंपाउंड, कंपाउंड के अंदर है, वाटर भी एक कंपाउंड है और आपका ग्लूकोज भी एक कंपाउंड है। ऐसे ही अगर हम मिक्सर की बात करें तो मिक्सर में sugar solution in water, water में शुगर मतलब चीनी को जब हम वाटर में डिजोल्व करते हैं जो ऑप्टेन होता है उसको मिक्सर बोलते हैं। एयर आपके चारों तरफ सराउंडिंग में जो एयर है वो भी क्या है, एक मिक्सर है। चाय हम जो बनाते हैं वो भी मिक्सर का पार्ट है। फर्दर क्लासिफिकेशन की अगर हम बात करें तो फर्दर क्लासिफिकेशन के अंदर हम आपके प्योर matter को दो पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। एक आपका हो गया एलिमेंट और एक आपका हो गया कंपाउंड। तो एक तो कौन सा क्लासिफिकेशन हो गया एलिमेंट का, एक आपका क्लासिफिकेशन हो गया कंपाउंड का। एलिमेंट क्या होता है? एलिमेंट होता है can not be divided into simple substance, अर्थात जिसको आगे तोड़ा नहीं जा सके, अर्थात ये एक matter की बेसिक यूनिट है। जिस तरह से हम कहते हैं कि एक मकान का बेस होता है नींव, उसी प्रकार से matter की बेस है एलिमेंट, जिसको हम फर्दर डिवाइड नहीं कर सकते, अर्थात ये सिंपलेस्ट फॉर्म होती है। जबकि कंपाउंड के अंदर डिवाइडेड इनटू सिंपल सबस्टेंस, और कंपाउंड जो होते हैं उनको हम डिवाइड करके सिंपल फॉर्म अर्थात एलिमेंट्स में चेंज कर सकते हैं। एलिमेंट्स और कंपाउंड में एग्जाम्पल की अगर हम बात करें तो हमने जस्ट ऊपर एग्जाम्पल पढ़े थे, वही एग्जाम्पल मैंने कहा था copper, hydrogen, silver, oxygen, gold, ये सब एलिमेंट है, ये सब एलिमेंट है, इनको हम सिंपल फॉर्म में कन्वर्ट नहीं कर सकते, ये खुद ऑलरेडी सिंपल फॉर्म है। जबकि वाटर, वाटर एक कंपाउंड है, वाटर को हम तोड़कर हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के रूप में ला सकते हैं। जैसे ग्लूकोज, ग्लूकोज भी याद रखें एक कंपाउंड है, हालाँकि ग्लूकोज में carbon, hydrogen, oxygen, carbon, hydrogen, oxygen तीनों है, लेकिन उन तीनों का जो रेशो है वो एक फिक्स पोजिशन, फिक्स रेशो में, वो तीनों एलिमेंट एक फिक्स रेशो में होते हैं। ऐसे ही कार्बन डाइऑक्साइड जिसमें सी ओ टू है, ये भी एक कंपाउंड के अंदर आता है। आगे फर्दर हम एलिमेंट और कंपाउंड का क्लासिफिकेशन करते हैं तो एलिमेंट को हम फर्दर तीन पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, मेटल, नॉन मेटल और मेटेलॉइड्स। ऐसे हम कंपाउंड को भी आगे फर्दर तीन पार्ट्स में क्लासीफाई करते हैं, एसिड, बेस और सोल्ट। याद रखें मेटल, नॉन मेटल, मेटेलॉइड हम नाइन्थ क्लास में स्टडी करते हैं, एसिड, बेस, सोल्ट हम टेंथ क्लास में स्टडी करते हैं। ये आपके प्योर matter का क्लासिफिकेशन कंप्लीट होता है। अब हम बात करते हैं आपके इम्प्योर matter की, अर्थात इम्प्योर matter से मतलब है आपका जो मिक्सर था उसकी। मिक्सर में हमने कहा था कि more than one substance present, अर्थात यहाँ पर एक से ज़्यादा प्रकार के सबस्टेंस प्रेजेंट होंगे। अर्थात हमने ये भी कहा था कि यहाँ पर कंपोजिशन वेरिएबल होता है।
और इसके एग्जाम्पल भी मैंने आपको बता दिया था। आगे हम बात करते हैं इसका क्लासिफिकेशन। तो इसका फर्दर क्लासिफिकेशन दो है, एक होमोजीनियस और एक हिटेरोजीनियस। अर्थात इसका फर्दर क्लासिफिकेशन दो पार्ट्स में हम करेंगे, एक होमोजीनियस और एक हिटेरोजीनियस। अर्थात होमोजीनियस और हिटेरोजीनियस। होमोजीनियस का मतलब है जिसमें हम, जिसको हम ईजिली सेपरेट नहीं कर सकते, अर्थात हम जिसको ईजिली डिफरेंशियल नहीं कर सकते। Mixture exist in only one phase या वन स्टेट, अर्थात ये केवल एक ही स्टेट के अंदर होता है, जबकि हिटेरोजीनियस एक से ज़्यादा स्टेट के अंदर होता है। अर्थात इसके अंदर एक स्टेट दूसरी स्टेट के ऊपर स्प्रेड मतलब फैली हुई रहती है, अर्थात दो अलग अलग परतें दिखाई देती है, जबकि इसके अंदर ओनली सिंगल लेयर्स होती है। सबस्टेंस कंप्लीटली मिक्स, यहाँ पर दोनों सबस्टेंस कंप्लीट मिक्स हो जाता है। जैसे हम आपके शुगर चीनी को पानी में डिजोल्व करते हैं तो थोड़ी देर बाद में हम देखते हैं कि चीनी पानी में कंप्लीट डिजोल्व, वाटर में कंप्लीट डिजोल्व हो जाती है, तो वहाँ पर जो सॉल्यूशन ऑब्टेन होता है वो आपका होमोजीनियस है। ऐसे हिटेरोजीनियस की अगर हम बात करें तो जैसे देखो मिट्टी, मिट्टी को आप पानी में डिजोल्व करो और उसको सेक करेंगे तो थोड़ी देर तक तो उसमें घुलेगी, थोड़ी देर रख देते हैं तो मिट्टी अलग और पानी अलग हो जाती है। तो ऐसे को हम क्या बोलते हैं, हिटेरोजीनियस बोलते हैं। अर्थात होमोजीनियस जो होते हैं वो सबस्टेंस कंप्लीटली मिक्स हो जाते हैं, जबकि जो हिटेरोजीनियस होते हैं उसमें सबस्टेंस जो होते हैं वो अलग अलग सेपरेट होते हैं। तो आप ध्यान रखें होमोजीनियस का एग्जाम्पल है सॉल्यूशन और हिटेरोजीनियस का एग्जाम्पल है सस्पेंशन और कोलाइड। तो आपके जो भी सस्पेंशन और कोलाइड है वो हिटेरोजीनियस के एग्जाम्पल होते हैं, और आपके जो होमोजीनियस के एग्जाम्पल है वो सॉल्यूशन होते हैं। हम्म, आगे हम बात करते हैं, पहला क्लासिफिकेशन ऑफ matter हो गया, दूसरा स्टेट्स ऑफ matter, अर्थात matter की स्टेट क्या है। तो matter की स्टेट तीन है, solid state, liquid state, gas state. एक सॉलिड है, एक लिक्विड है, एक गैस है। इन तीनों के बारे में सभी को आइडिया है। सॉलिड क्या होता है, जिनका डेफिनेट वॉल्यूम और डेफिनेट शेप होती है। जैसे आपके घर पे रखा हुआ टेबल, आपके घर पे रखी हुई चेयर, ये सब सॉलिड होते हैं, अर्थात इनका वॉल्यूम और स्पेस दोनों फिक्स, शेप दोनों फिक्स होते हैं। अब बात आती है लिक्विड। लिक्विड वो होते हैं जिनका वॉल्यूम तो फिक्स होता है लेकिन उनका शेप डेफिनेट नहीं होता। जैसे हम पानी है, वाटर है, वाटर को गिलास में डालते हैं तो उसका शेप गिलास जैसा हो जाता है। अगर उसी वाटर को हम बकेट में डालेंगे तो उसका शेप बकेट जैसा हो जाएगा। अर्थात यहाँ पर उनका डेफिनेट शेप नहीं होता लेकिन वॉल्यूम फिक्स होता है। अगर गिलास भरकर पानी हम बकेट में डालेंगे तो बकेट में वाटर गिलास के बराबर ही होगा, उससे ज़्यादा कम नहीं होगा। लेकिन गैस जो होते हैं उनका वॉल्यूम और उनका शेप दोनों ही डेफिनेट नहीं होता। तो याद रखिए गैस का वॉल्यूम और गैस का शेप दोनों ही डेफिनेट नहीं होते, दोनों ही इनडेफिनेट होते हैं। जैसे हम गुब्बारे में हवा भरते हैं, गुब्बारे में जब हम एयर भरते हैं तो गुब्बारे का साइज एयर जितनी भरते जाते हैं उसके हिसाब से चेंज होता जाता है। और इसी गुब्बारे के एयर को अगर हम बकेट में रखेंगे तो वहाँ भी ये चेंज हो जाएगी। तो इसका मतलब यहाँ पर इसका वॉल्यूम और शेप दोनों ही चेंज हो रहे हैं। आगे बात आती है पार्टिकल्स आर हेल्ड, हाँ सॉलिड में क्या होते हैं, पार्टिकल्स बहुत क्लोज होते हैं और क्लोज होने की बीच होने के कारण उनमें अट्रैक्शन फोर्स अच्छा होता है और अट्रैक्शन फोर्स अच्छा होने की वजह से उनमें फ्रीडम ऑफ मूवमेंट नहीं होता। नो फ्रीडम ऑफ मूवमेंट, अर्थात उनमें फ्रीडम, फ्रीडम मूवमेंट नहीं होता, अर्थात वो फ्री होकर मूवमेंट नहीं करते, अर्थात उनके अंदर जो मूवमेंट गति है वो नहीं होती। जबकि लिक्विड के अंदर पार्टिकल्स जो हैं वो क्लोज होते हैं लेकिन सॉलिड के कंपेयर में थोड़े दूर होते हैं, इस वजह से वो अराउंड अपने चारों तरफ मूव कर सकते हैं। जबकि गैस में पार्टिकल्स के बीच की डिस्टेंस बहुत ज़्यादा होती है, बहुत फार है, इस वजह से वो ईजिली और फास्ट मूवमेंट कर सकते हैं। आगे बात आती है सबस्टेंस की एक और पार्ट कि आपके जो एलिमेंट होते हैं उनके अंदर पार्टिकल्स के रूप में वो एग्जिस्ट करता है। पार्टिकल्स ऑफ एन एलिमेंट में एग्जिस्ट एटम और मॉलिक्यूल, अर्थात आपका जो एलिमेंट है उसके जो पार्टिकल्स होते हैं वो एटम और मॉलिक्यूल्स के रूप में एग्जिस्ट करते हैं। तो अब हम एटम और मॉलिक्यूल्स के बारे में बात करेंगे। एटम और मॉलिक्यूल्स के बारे में बात करते हैं तो एटम क्या है, तो स्टार्टिंग में एटम की डेफिनेशन ये थी कि एटम एक नॉन डिवाइडेबल पार्ट है, अर्थात एटम को डिवाइड नहीं किया जा सकता। बाद में जब डिस्कवरी हुई और पता चला तो एटम एक डिवाइडेबल पार्टिकल्स है, अर्थात एटम जो है तो atom are made up smaller particles, अर्थात एटम भी खुद एक स्मॉल पार्टिकल से बना होता है जो कि प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन्स होते हैं। तो इसका मतलब डेफिनेशन ये हो गई कि एटम इनिशियली तो नॉन डिवाइडेबल था, बाद में इसको जब मेनी थ्योरीज आई, अनेक थ्योरी आई, तो इसके अंदर इसको क्या कर दिया गया, डिवाइडेबल पार्टिकल्स माना गया। तो the smallest particles of an chemical element that can exist either alone और इन कॉम्बिनेशन, उसको हम एटम बोलते हैं। और मॉलिक्यूल्स क्या होता है, ग्रुप ऑफ एटम्स। ये एटम्स जब ग्रुप में आ जाते हैं तो उसी को हम क्या बोलते हैं, मॉलिक्यूल बोलते हैं। अर्थात मॉलिक्यूल एक केमिकल रिएक्शन के अंदर टेक पार्ट करता है, जबकि एटम फ्री फॉर्म में एग्जिस्ट नहीं करता, इसलिए वो टेक पार्ट रिएक्शन में टेक पार्ट भी नहीं करता। तो याद रखना मॉलिक्यूल क्या होता है, representing the smallest fundamental unit of a chemical compound that can be take part in a chemical reaction. अर्थात ये एक केमिकल रिएक्शन में टेक पार्ट करते हैं, जबकि ये केमिकल रिएक्शन में टेक पार्ट नहीं करते। आगे बात आती है इनके एग्जाम्पल। तो एटम के एग्जाम्पल में अगर मैं बात करूँ तो सबसे सिंपल एग्जाम्पल ऑक्सीजन। ऑक्सीजन का एटम नंबर है, एटॉमिक नंबर है आठ, एट, तो इसका मतलब इसमें आठ प्रोटॉन होते हैं, अर्थात इसमें आठ पार्टिकल्स होते हैं। ऐसे ही अगर हम बात करें मॉलिक्यूल्स में तो हाइड्रोजन एक एटम है, हाइड्रोजन एक एटम है, दोनों एटम मिलकर एच टू बनाते हैं, इसी को हम मॉलिक्यूल बोलते हैं, और दो होने की वजह से इसको हम डाई हाइड्रोजन बोलेंगे। ऐसे ही ये ऑक्सीजन है, ये ऑक्सीजन है, दोनों एटम है, दोनों मिलेंगे तो ओ टू बनेगा, इसको हम डाई ऑक्सीजन बोलेंगे। ऐसे ही एग्जाम्पल में O three, N two, C L two, ये सब मॉलिक्यूल्स के रूप में आते हैं। बच्चों आपको इस वीडियो को बार-बार पढ़ना है, बार-बार पढ़कर इसको रीड करना है, उसके बाद अपनी कॉपी में लिखना है।